नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का Basic Siksha के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। तो बच्चे, अगर आप 2024 में सीयूईटी को क्रैक करके अपनी ड्रीम सेंट्रल यूनिवर्सिटी से बीए, बीएससी, बीटेक, बी फार्मा जैसे कोर्सेज में एडमिशन लेना चाहते हैं और आपने CUET 2024 में डोमेन सब्जेक्ट Physics को फील किया है, तो यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं कि डोमेन सब्जेक्ट Physics का 2024 के लिए क्या syllabus होने वाला है। और इसके साथ साथ मैं आपको यह भी दिखाऊँगा कि 2022 में और 2023 में किन चैप्टर से कितने क्वेश्चंस आए गए हैं, कौन सा चैप्टर आपके 2024 के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, किस चैप्टर से कितने मेजॉरिटी ऑफ द क्वेश्चन पूछे जाएँगे, वेटेज क्या है चैप्टर का, इन सभी बातों के ऊपर बच्चे जो है इस पूरे वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। ठीक है, तो एक एक करके बच्चे वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। ठीक है, चलिए सबसे पहले मैं बात करता हूँ कि आपको आपके Physics डोमेन सब्जेक्ट में क्या-क्या चैप्टर्स पढ़ने हैं। तो सबसे पहला चैप्टर क्या है बच्चा आपका, इलेक्ट्रिक चार्ज और फील्ड है। दूसरा चैप्टर आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पोटेंशियल और कैपेसिटेंस है। तीसरा चैप्टर आपका करंट electricity है। चौथा चैप्टर आपका magnetic effect of current and magnetism है। पांचवा चैप्टर आपका magnetism और मैटर है। छठवां चैप्टर आपका electromagnetic induction है। सातवां चैप्टर आपका अल्टरनेटिंग करंट है। और आठवां चैप्टर बच्चा आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स है। इसके बाद आपका ray optics, wave optics, dual nature of matter and radiation है। ठीक है, इसके बाद आपका न्यूक्लियाई है, फिर रेडियो एक्टिविटी है, एटॉमिक स्ट्रक्चर है, लॉजिक गेट और कम्युनिकेशन सिस्टम है। यानी कि कोई भी चीज कटा हुआ नहीं है। ठीक है, जो आपका 2024 का डोमेन सब्जेक्ट Physics का पेपर आने वाला है वो same it is as it is पहले के ओल्ड एनसीईआरटी बुक से ही आएगा। ठीक है, क्योंकि पहले का जो ओल्ड एनसीईआरटी है सेम उसी का बच्चे यहाँ पे syllabus लिया गया है। बाकी अब यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ बच्चे पेपर एनालिसिस पहले 2023 का देखेंगे, उसके बाद हम लोग 2022 का एनालिसिस करने वाले हैं। ठीक है, जैसे कि मैं दिखा दूँ बच्चे, ठीक है, इलेक्ट्रिक चार्ज और फील्ड में तो 30 मई को स्लॉट वन में दो क्वेश्चन आए, स्लॉट वन में 10 जून को चार क्वेश्चन आए। ठीक है, ये दो क्वेश्चन, ये चार क्वेश्चन। तो यहाँ पे आप पूरा स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और देख सकते हैं कि किस चैप्टर से किस स्लॉट वाइज में कितने क्वेश्चन आए हैं। तो यहाँ से आप एग्जैक्ट खुद बच्चे एनालिसिस कर पाएँगे कि कौन सा चैप्टर आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। ठीक है, तो यहाँ पे आपको 2023 के सारे चैप्टर के मिल जाएँगे। ठीक है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी आपको और जो चैप्टर बचे हुए हैं उनके मिल जाएँगे। ठीक है, इनके भी आप स्क्रीनशॉट बहुत ही आसानी से यहाँ पे ले सकते हैं। बाकी अगर मैं बात करूँ आपको, ठीक है, फिर उसके बाद 2022 के एनालिसिस की, ठीक है, इसलिए मैंने दोनों साल का एनालिसिस लिया है बच्चे कि आप एग्जैक्ट खुद जान पाए कि कौन सा चैप्टर आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है, जब 2022 और 2023 दोनों का एनालिसिस आप साथ में करेंगे तब, जैसे अगर इसकी स्क्रीनशॉट लेना है बच्चे तो ले लीजिए। ठीक है, ठीक है, चलिए इलेक्ट्रिक चार्ज और फील्ड से बात करें। देखिए 5 अगस्त स्लॉट वन में तीन क्वेश्चन, दो क्वेश्चन, एक क्वेश्चन, कभी कभी छह क्वेश्चन, पांच क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन, चार क्वेश्चन। तो आप समझ सकते हैं, खुद आप ये आइडिया लगा सकते हैं कि कौन सा चैप्टर आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। बाकी अगर आप कमेंट करके ये बताएंगे कि मैं आपको बता पाऊं कि कौन सा चैप्टर आपके 2024 के लिए ज्यादा वेटेज रखता है, जिसको आपको सबसे पहले कंप्लीट करना है, तो आप कमेंट करके बताइएगा, तो उस पर भी मैं जल्दी आपके लिए एक वीडियो लेकर के बच्चे आऊंगा। ठीक है, चलिए बात करते हैं आगे करंट electricity की। ठीक है, तो तीन क्वेश्चन, चार क्वेश्चन, पांच क्वेश्चन, चार ऐसे आपके आए हुए हैं। ठीक है, magnetism से कभी सात क्वेश्चन, चार क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन, ठीक है, चार क्वेश्चन ऐसे हुए हैं। electromagnetic induction से ऐसे हुए, ठीक है, एसी से आपके हुए, रे optics, वेव optics हो गया, ठीक है, इधर आपका, ठीक है, आगे चैप्टर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव हो गया, सेमीकंडक्टर हो गया, ठीक है, magnetism मैटर हो गया बच्चे, डुअल नेचर हो गया, न्यूक्लियाई हो गया, रेडियो एक्टिविटी हो गया, एटॉमिक स्ट्रक्चर हो गया, लॉजिक गेट हो गया और कम्युनिकेशन सिस्टम हो गया बच्चे। ठीक है, तो ये हो गया पेपर का एनालिसिस। ठीक है, अब आगे हम लोग बात करेंगे बच्चे डिटेल क्वेश्चन, और क्वेश्चन के साथ साथ मैं आपको एक एक टाइप क्वेश्चन का भी यहां पे दिखाने वाला हूं। जैसे अगर बात करें पहले इलेक्ट्रिक चार्ज और फील्ड की, तो इलेक्ट्रिक चार्ज और फील्ड में देखिए आपको क्या क्या पढ़ना है। ठीक है, charge conservation of charge Coulomb, ठीक है, उसके बाद ये डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है, इनका आप स्क्रीनशॉट लेकर के खुद से रख सकते हैं। ये सारा का सारा बच्चे CUET 2024 की जो ऑफिशियल साइट है वहां से ऑफिशियल syllabus बच्चे ये मैं आपके लिए लेकर के आया हूं। ठीक है, चलिए, तो ये आपके syllabus है बच्चे। बाकी आपका चैप्टर टू, ठीक है, पोटेंशियल और कैपेसिटेंस का ये पूरा आपका syllabus है। ठीक है, आप इसको पढ़ सकते हैं, आपको पीडीएफ के रूप में भी ये टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। ठीक है, आप चाहेंगे तो स्क्रीनशॉट भी इसका ले सकते हैं। बाकी देखो ऐसे टाइप के एक एक क्वेश्चन, दो दो क्वेश्चन मैंने बीच में डाल दिए हैं कि आप देख पाएंगे कि क्वेश्चन के लेवल क्या है जो 2023 में पूछे गए हैं बच्चे आपसे। ठीक है, चलिए, और ओवरऑल लास्ट में भी मैं आपको बता दूंगा कि क्वेश्चन का लेवल क्या था 2023 और 2022 में Physics का। बाकी आगे बात करेंगे बच्चे करंट electricity का। ठीक है, तो ये करंट electricity में इतने सारे पोर्शंस आपको यहाँ पे पढ़ने हैं। ठीक है, आगे बात करेंगे बच्चे, ठीक है, ये क्वेश्चंस है ऐसे। ठीक है, उसके बाद बच्चे आगे हम लोग बात करेंगे मूविंग चार्ज और magnetism की। ठीक है, तो कॉन्सेप्ट ऑफ मैग्नेटिक फील्ड हो गया, और स्टेट का एक्सपेरिमेंट हो गया, बायो सेवर्ट का लॉ हो गया, इसका एप्लीकेशन हो गया बच्चे, एम्पियर्स लॉ हो गया और इन्फिनाइटली लॉन्ग स्ट्रेट वायर हो गया, स्ट्रेट सोलेनॉइड हो गया बच्चे, ठीक है, और force on current carrying wire हो गया, ठीक है, टॉर्क एक्सपीरियंस हो गया, ठीक है, मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर हो गया बच्चे, ठीक है, और गैल्वेनोमीटर का अमीटर और वोल्ट मीटर में कन्वर्जन हो गया। ठीक है, आगे बात करेंगे बच्चे magnetism और मैटर की, तो बार मैग्नेट हो गया, बार मैग्नेट का इक्विवेलेंट सोलेनॉइड हो गया, मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी हो गया बच्चे, टॉर्क हो गया, ठीक है, मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज हो गया और मैग्नेटाइजेशन ऑफ मटेरियल हो गया बच्चे। ठीक है, और यहीं पे क्यूरी टेम्परेचर की भी बात करेंगे। ठीक है, आगे देखिए हम लोग बात करेंगे, आगे बात करेंगे बच्चे electromagnetic induction की। electromagnetic induction क्या है, फैराडे का लॉ हो गया, इंड्यूस्ड ईएमएफ करंट हो गया, लेंज का लॉ हो गया और सेल्फ और म्यूचुअल इंडक्शन हो गया बच्चे। ठीक है, आगे बात करेंगे हम लोग अल्टरनेटिंग करंट में देखो अल्टरनेटिंग करंट पीक और आरएमएस वैल्यू हो गई बच्चे, ठीक है, रिएक्टेंट और इंपिडेंस हो गया, एलसीआर सीरीज हो गया बच्चे, रेजोनेंस हो गया, पावर इन एसी सर्किट हो गया, पावर फैक्टर हो गया, वाटलेस करंट हो गई, एसी जनरेटर हो गया और ट्रांसफार्मर हो गया, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट बच्चे हम लोग यहाँ पे बात करेंगे, देखो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में इतनी सारी चीजें आपको पढ़नी है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद आगे हम लोग सेकंड पार्ट की बात करते हैं। सेकंड पार्ट आपका optics हो गया, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट हो गया, ठीक है। optics में इतने सारे पोर्शन आपको पढ़ने हैं। इसके बाद आपको पढ़ना है बच्चे क्या, वेव optics, ठीक है। वेव optics में आपका हाइगेंस थ्योरी हो गया, ठीक है, वाईडीएसई हो गया, डिफ्लेक्शन हो गया बच्चे, पोलराइजेशन ऑफ लाइट हो गया, थोड़ा सा आपको स्कैटरिंग यहाँ पे पढ़नी है, ठीक है। चलिए आगे बात करेंगे बच्चे मॉडर्न Physics में सबसे पहला चैप्टर आपका dual nature of radiation and matter हो गया, ठीक है। अब dual nature of radiation and matter में आपको क्या पढ़ना है, डुअल नेचर ऑफ रेडिएशन हो गया, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट हो गया, हर्ट्ज और लेनार्ड का ऑब्जर्वेशन हो गया बच्चे, ठीक है, मैटर वेव्स हो गया, ठीक है, डी ब्रॉगली रिलेशनशिप हो गया, ठीक है। आगे बात करेंगे हम लोग, ठीक है, एटम्स में, एटम्स में आपको यहाँ पे एटॉमिक मॉडल जो है वो वो पढ़ने बच्चे, ठीक है। खास करके यहाँ पे इंपॉर्टेंट आपका बोर का मॉडल है, वहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। न्यूक्लियाई में बच्चे आपका न्यूक्लियर फोर्स हो गया, मास एनर्जी रिलेशन हो गया, मास डिफेक्ट हो गया, बाइंडिंग एनर्जी हो गया, न्यूक्लियर फ्यूजन हो गया और न्यूक्लियर फ्यूजन हो गया बच्चे, ठीक है। इसके अलावा सेमीकंडक्टर की बात करें बच्चे, एनर्जी बैंड की बात करेंगे, सेमीकंडक्टर और इंसुलेटर की बात करेंगे, पीएन जंक्शन डायोड हो गया, सेमीकंडक्टर डिवाइस हो गया बच्चे, आईवी कैरेक्टरिस्टिक फॉरवर्ड और रिवर्स बायस में एप्लीकेशन ऑफ जंक्शन डायोड हो गया और as rectifier, half wave rectifier और फुल वेव रेक्टिफायर की यहाँ पे बच्चे बात करेंगे। तो यहाँ पे आपका बच्चे बता दिया मैंने कंप्लीट syllabus. अब क्वेश्चन के बेसिस पे मैं आपको बता दे रहा हूं बच्चे कि जो आपके 2022 और 2023 में जो Physics का पेपर बच्चे आया था वो मॉडरेट लेवल से थोड़ा सा ज्यादा आया था ना, मतलब कि आप इसको मॉडरेट लेवल तो नहीं बोल सकते हैं, ठीक है, और टफ भी नहीं बोल सकते हैं, मतलब कि मॉडरेट और टफ के बीच में आया था। तो जो बच्चे, ठीक है, अच्छे तरीके से कॉन्सेप्ट को पढ़े हुए हैं, ठीक है, फार्मूले उनको अच्छे तरीके से क्लियर है, तो वो आराम से बच्चे, ठीक है, 50 क्वेश्चन रहेगा जिसमें से आपको 40 करने होंगे, ठीक है, तो उसमें से जो है बच्चे आप आराम से 35-36 क्वेश्चन कर ले जाएंगे, मतलब 35-36 क्वेश्चन आराम से कोई भी बच्चा कर लेगा, ठीक है। तो आपको मैं बता दूं कि आपके पास बच्चे 50 क्वेश्चन रहेंगे जिसमें से आपको 40 क्वेश्चंस करने पड़ेंगे और जिसके लिए आपको एक घंटे का टाइम प्रॉपर दिया जाएगा। और ऐसा कि आपको पता भी है कि इस बार जो Physics डोमेन सब्जेक्ट का एग्जाम होगा बच्चे वो आपके ऑफलाइन मोड में होगा, मतलब पेन पेपर मोड में होने वाला है, ठीक है। चलिए बाकी अगर जो बच्चे, ठीक है, हमारे साथ mock test में जुड़ना चाहते हैं या फिर हमारा जो कॉम्बो ऑफर है उसको ज्वाइन करना चाहते हैं बच्चे, ठीक है, तो उनके लिए मात्र और मात्र बच्चे सिक्स हंड्रेड नाइनटी नाइन रुपीज में आ गया बच्चे, ठीक है, और छह सौ निन्यानवे रुपए में अभी भी आपके पास टाइम है बच्चे, कोर्स को परचेज करके syllabus को कंप्लीट करके आप अपने ड्रीम सेंट्रल यूनिवर्सिटी में पढ़ने के सपने को साकार कर सकते हैं बच्चे। तो अगर आपके अंदर दम है, अगर आप चाहते हैं बच्चे, ठीक है, अगर अंदर से जुनून है कि मैं कर सकता हूं, मैं कर सकती हूं 10 से 12 दिन के अंदर बच्चे, तो इस बैच को परचेस करिए और अपनी तैयारी को बच्चे बूस्टअप करिए, ठीक है। बाकी आप हमारे साथ बच्चे, ठीक है, ये टेन एनटीए बेस्ड टेस्ट को ज्वाइन कर सकते हैं बच्चे, ठीक है। टू नाइनटी नाइन रुपीज इसकी मात्र और मात्र फीस है, जिसमें आपको दो टेस्ट बच्चे फ्री में दिए जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा बच्चे जो रिवीजन सीट है आपको फोर्टी नाइन रुपीज में मिल जाएगी, ठीक है। ई बुक सब, सभी सब्जेक्ट की आपको वन फोर्टी नाइन रुपीज में मिल जाएगी। ई बुक लेने से फायदा क्या होगा कि हर एक चैप्टर का आपको अच्छे तरीके से रिवीजन यहाँ पे हो जाएगा और टेन प्रैक्टिस टेस्ट दिए जाएंगे एवरी सब्जेक्ट के, जो कि नाइनटी नाइन रुपीज के रहेंगे बच्चे, ठीक है। चलिए बाकी ये हमारे कुछ अचीवमेंट है बच्चे, ठीक है। 2022 में हमने 1000 प्लस सिलेक्शन दिया था, 2023 में हमने 4200 प्लस सिलेक्शन दिया था और 2024 में अब आपकी बारी है बच्चे, ठीक है। आपके रिजल्ट का हम लोग वेट करेंगे, ठीक है। बाकी अगर आप Basic Siksha ऐप को डाउनलोड करते हैं तो वहां से आपको फ्री में 2022 और 2023 के बुकलेट फॉर्म में क्वेश्चन पेपर मिल जाएंगे, चैप्टर वाइज है बच्चे, बाइलिंगुअल फॉर्म में यहां पे आपको मिलने वाले हैं। बाकी आप हमारे जो है बच्चे, ठीक है, लिंक में, डिस्क्रिप्शन लिंक में बच्चे WhatsApp Channel का लिंक दिया गया है, उस WhatsApp Channel के लिंक के द्वारा हमारे WhatsApp Channel को ज्वाइन कर लीजिएगा। WhatsApp Channel को ज्वाइन कर लेंगे बच्चे तो सबसे पहले कोई भी अगर ऑफिशियल नोटिफिकेशन होगी तो आपके पास सबसे पहले पहुंचेगी, ठीक है। बाकी इस वीडियो में इतना ही। बाकी और कोई भी जानकारी के लिए बच्चे और किसी भी इंफॉर्मेशन के लिए कमेंट बॉक्स में जरूर बता दीजिएगा, उस पर भी मैं अलग से सेपरेट वीडियो बना करके आपको बता दूंगा, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए बच्चे, कमेंट करके बताइए कैसा लगा और अपने दोस्तों और मित्रों में शेयर करना जरूर करिएगा बच्चे, ठीक है। बाकी अगर आप चैनल पे नए हो बच्चे, पहली बार देख रहे हो बच्चे, ठीक है, तो सीयूईटी से तैयारी के लिए बच्चे, सीयूईटी से, सीयूईटी से जुड़ी किसी भी इंफॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.